बिलासपूर में आज हिंदू जागरन ने प्रदेस महामंतरी कमल गॉत्म के अध्यक्सता में एक बैटरिक का आयोजन किया इस दोरान हिंदू जागरन मंच के परदेश महामंत्री कमल गौतम ने परदेश भाटपर सिरकार पर तोस्ति करन की नीती को सपस्त नहीं करने के विलासपूर में आरोप लगाए। आरोप लगाते हुए कहा कि हिंदू जागरन मंच ने परदेश भाटपर सिरकार से आगरे किया है कि बेसहारा गौवंच की रक्षा के लिए आतिस्री घरसकारात्मक कदम उठाये जाएं। देखा किया जा रहा है, वो कताई बरदास्ट नहीं किया जाएगा। और साथ में जिन जिन विश्यों को लेकर के हिंदू संगठन सरकार के समक्ष अपना विश्य रखते हैं। उन विश्यों के उपर सरकार की संबेदन हिंता कहीं न कहीं हिंदू हितों के उपर सीधा कुठारा गात है। मेरी दूसरा जो विश्य है, वो अपने परदेश भर में जितनी भी गौस अदन चल रहे हैं। हिंदू जागण मंच ये मांग करता है कि उन सभी गौस अदनों के लिए मुफ्त बिजली और पानी की विवस्ता सरकार की ओर से की जाए। अजवल हिमाचल के लिए बिलासपूर से सुरेंदे जंबाल की रिपोर्ट।